आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th के विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपसे हर साल ही पूछे जाते हैं। तो बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि स्वच्छ आकाश हमें नीला क्यों दिखाई देता है? तो यह घटना आपकी होगी जो वायु में कण, अणु और कण रहेंगे अन्य, ये बैगनी और नीले प्रकाश का तीव्रता से प्रकरण करते हैं, कर देते हैं। जो प्रकरणित नीला प्रकाश है, जो प्रकरणित फैलाव चारों तरफ फैलाव होना, नीला प्रकाश फैल जाता है तो यह सीधे हमारी आँख नेत्रों पर पड़ता है, तो हमें आकाश की ओर ऐसा आता हुआ प्रतीत होता है, इसलिए हमें नीला प्रकाश दिखाई देता है। तो आप इसे अच्छे से कंप्लीट करेगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे की क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अब देखिए आगे का क्वेश्चन है हमारा कि हम वर्षा होने के बाद ही आकाश में इंद्रधनुष क्यों देखते हैं? तो इंद्रधनुष होगा आपका वर्ण विक्षेपण के कारण। तो एक श्वेत प्रकाश रहेगा, यहाँ प्रिज्म पर डलता है तो वहाँ श्वेत प्रकाश सात रंगों में विभक्त हो जाएगा, वही कहलाएगा आपका वर्ण विक्षेपण। और जो सात रंग हमें प्राप्त हुए वही के वह है आपके वर्ण क्रम। तो वर्ण क्रम में सात रंग प्राप्त हो जाएंगे, जो हमें कैसा दिखाई देगा, इंद्रधनुष का आकार का दिखाई देता है। इसलिए हम वायु के यानी कि वर्षा के बाद ही इंद्रधनुष देखते हैं। तो देखिए वर्षा होने के समय जो जल की बूंदें हैं वे एक प्रिज्म का कार्य करती है, जिससे वे प्रकाश का वर्ण विक्षेपण करके यानी कि श्वेत प्रकाश आएगा उसको वर्ण विक्षेपण करेंगे तो हमें वर्णक्रम प्राप्त होंगे सात। वही जो वर्णक्रम हमें प्राप्त होते हैं जो हमें धनुषाकार का दिखाई देता है। तो इसलिए हम वर्षा के बाद ही इंद्रधनुष देखते हैं। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से कंप्लीट करिएगा। आगे हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ है कि व्याख्या कीजिए कि ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते, यानी कि जो ग्रह है वह हमें चमकते हुए क्यों नहीं दिखाई देते हैं। तो यहाँ देखिए जो प्रकाश की किरण रहेगी वह विभिन्न परतों से नहीं टकराएगी, ना तो, ना हमें वह नहीं टकराएगी तो ना तो हमें हिलती हुई प्रतीत दिखेगी। इसी कारण से हमें ग्रह नहीं टिमटिमाए हुए दिखाई देते हैं। तो देखिए लिखिएगा किस प्रकार से आप कि ग्रह पृथ्वी से बहुत अधिक दूरी पर नहीं होते हैं, यानी कि पृथ्वी से बहुत कम दूरी पर ग्रह पाए जाते हैं, इसलिए उनसे आने वाली प्रकाश की किरणें, जो भी प्रकाश की किरण रहेगी वह विभिन्न परतों से नहीं टकराएगी, यानी विभिन्न बदलती सघनता वाली वायुमंडलीय परतों से नहीं गुजरना पड़ता है उन्हें। किनको? जो प्रकाश की किरण रहेगी उन्हें वायुमंडलीय की परतों से नहीं गुजरना पड़ेगा, तो वे हमें कैसी हिलती डुलती नहीं दिखाई देगी। तो तथा वहाँ उनके प्रतिबिंब की स्थिति नहीं बदलेगी, यानी कि वहाँ कभी अभिलंब की ओर नहीं झुकेगी ना अभिलंब से दूर होगी, यानी उनके प्रतिबिंब की स्थिति नहीं बदलेगी, जिस कारण से हमें ग्रह नहीं टिमटिमाते दिखाई देते हैं। तो ये हमने ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं ये पढ़ा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अगला क्वेश्चन हमारा बनेगा, तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तो देखिए तारे इस कारण से टिमटिमाते हैं, जो प्रकाश की किरण रहेगी, प्रकाश की किरण रहेगी वह विभिन्न परतों से टकराएगी, विभिन्न परतों से टकराएगी तो जो प्रकाश की किरण है उसके मार्ग में रुकावट होगी, तो अभी वहाँ क्या होगी, अभिलंब से कभी तो दूर हटेगी और कभी अभिलंब की ओर झुकेगी। इसी कारण से, जिसके कारण तारे टिमटिमाते हैं। तो अब आप किस प्रकार से लिखेंगे इसे, पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायु का घनत्व कम होने लगता है। इसके साथ साथ पृथ्वी पर ताप परिवर्तन और वायु कणों की गतिशीलता के कारण विभिन्न परतों का घनत्व परिवर्तित होता है, जिससे किसी तारे से आने वाली क्या रहेगी किरण, प्रकाश किरण लगातार अपना मार्ग बदलती है, तो वहाँ क्या करेगी, कब अभिलंब की ओर कभी कम और कभी अधिक झुकती है, यानी कि वहाँ कभी अभिलंब से दूर हटती है कभी अभिलंब की ओर झुकती है, जिसके कारण पृथ्वी पर अवलोकन करते समय।
मनुष्य की आँखों में प्रवेश करने वाली किरणों की संख्या लगातार बदलती रहती है, अतः हमें तारे टिमटिमाते दिखाई देते हैं। तो, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि प्रिज्म, जो कांच के प्रिज्म द्वारा श्वेत प्रकाश के विक्षेपण का चित्र बनाइए। बस आपसे यहाँ पर केवल चित्र ही पूछा है, तो देखिए चित्र इस प्रकार से बनाइएगा आप ये। तो आप चित्र को अच्छे से साफ सुथरा बनाइएगा। अब देखिए हम इसके बाद थोड़ा सा जानकारी जान देते इसकी कि जब श्वेत प्रकाश की किरण, जब वो श्वेत प्रकाश रहेगा उससे ही आपके सात रंग में सात रंग विभक्त हो, यानी कि श्वेत प्रकाश से ही सात रंग बनेंगे। तो जब श्वेत प्रकाश की किरण प्रिज्म से गुजरती है तो वर्णक्रम यानी कि हमें सात रंग प्राप्त होता है। चित्र अनुसार यानी कि जो सूर्य का प्रकाश, इस चित्र में देखिए यह है सूर्य का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश एक प्रिज्म पर डलता है, यानी यह प्रिज्म पर डलेगा। प्रिज्म पर डालते हैं तो प्राप्त वर्णक्रम, ये हम जैसे ही इस श्वेत प्रकाश को पर्दे पर लेंगे तो यहाँ सात रंगों में विभक्त हो जाता है। तो पर्दे पर लेते हैं तो हम देखते हैं कि वर्णक्रम में सात रंग हैं। तो हम जैसे ही उसे पर्दे पर डालेंगे तो सात रंग हमें देखने को मिल जाएँगे। लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, जामुनी, बैंगनी। या आप इस ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, बेजानी, हापी, नाला। इस प्रकार से भी इसे याद रख सकते हैं। तो ये हमारा पांचों क्वेश्चन था। केवल इसमें चित्र ही पूछा है आपसे, तो चित्र को आप साफ सुथरा बनाइएगा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दूसरे। तो देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, कोलाइडी विलयन में प्रकाश के प्रकीर्णन का किरण आरेख बनाइए। तो हमें यहाँ पर भी चित्र बनाना है। तो ये रहा आपका चित्र। हमने एक बीकर लिया, बीकर में एक टॉर्च है, टॉर्च का जब प्रकाश पड़ा तो कोलाइडी विलयन आई, ये कोलाइडी विलयन है इसमें। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और चित्र को अच्छे से बनाइएगा, साफ सुथरा बनाइएगा। आगे हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रिज्म से प्रकाश के अपवर्तन का नामक के चित्र बनाइए। अब हमें प्रकाश के कौन से चित्र, कौन सा चित्र बनाना है? अपवर्तन का चित्र बनाना। तो ये भी एक चित्र है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए ये है, ये किरण बताइए इसमें पी ई ये आपतित किरण है, पी एफ अपवर्तित किरण, एफ एस निर्गत किरण बनी आपकी, और कोण प्रिज्म कोण ए कोण है प्रिज्म कोण, आई ए आपतन कोण, आर आपतन अप, अपवर्तन कोण है, और ई है निर्गत कोण, और डी है विचलन कोण। तो इस चित्र में आपको साथ में किरण और उन किरण भी बताना है और कोण भी बताना है। तो आप चित्र को अच्छे से कंप्लीट करिएगा। आगे की क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते। अब आएगा आपका आठवां प्रश्न। तो आठवां प्रश्न बहुत ही सिंपल है कि विद्युत धारा क्या है, इसका एसआई मात्रक लिखिए। तो विद्युत धारा या दो आवेश, देखिए आवेश दो प्रकार का होता है, धनावेश, एक तो आपका रहेगा धन आवेश और एक रहेगा ऋण आवेश। तो जो धनावेश और ऋण आवेश का जो प्रवाह की दर रहेगी वही आपका विद्युत धारा कहलाएगी। तो आवेश प्रवाह की दर को ही विद्युत धारा कहते हैं। इसका एसआई मात्रक है एम्पियर। तो आगे की क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। अगले आया है हमारा ओम का नियम समझाइए। तो ओम का नियम है कि यदि चालक की भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन परिवर्तन ना किया जाए तो जो उसके सिरों पर लगने वाला विभवांतर और उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। तो यही हमारा ओम का नियम कहलाता है। तो कोई सा भी चालक है उसकी भौतिक अवस्था में हम कोई परिवर्तन नहीं करेंगे तो उसके सिरों पर दो चीज लगेगी, एक तो उसके सिरों पर लगने वाला विभवांतर और उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, वही हमारा ओम का नियम कहलाता है। तो देखिए विभवांतर समानुपाती आई यानी बहने वाली धारा, विभवांतर और बहने वाली धारा तक समानुपाती रहेगा। जहाँ पर ये आर है, देखो V equal R I, R यहाँ एक नियतांक है, तो ये हमारा ओम का नियम हो गया। आगे की क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से कंप्लीट करेगा। तो अगला क्वेश्चन आपका बनेगा चालक, जो दसवां क्वेश्चन है वह है कि चालक के प्रतिरोधों को प्रभावित करने वाले कारक बताने। बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है आपका ये। तो पहला है लंबाई पर, लंबाई ताप पर और पदार्थ की प्रकृति पर। लंबाई पर तो चालक का प्रतिरोध लंबाई के समानुपाती होता है, आर समानुपाती एल। ताप पर, ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है और ताप घटाने पर प्रतिरोध घटता है। चालक की प्रकृति पर तो चालक का प्रतिरोध उसके पदार्थ की प्रकृति पर ही निर्भर करता है। तो यहाँ बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप हेडिंग हेडिंग याद रख रहे, लंबाई पर, ताप पर, पदार्थ की प्रकृति पर। तो देख लंबाई पे लंबाई के समानुपाती रहेगा प्रतिरोध, ताप, ताप बढ़ा, बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है, ताप घटाने पर घटता है। प्रकृति पर तो जो चालक का प्रतिरोध है वह पदार्थ की प्रकृति पर भी निर्भर करता है। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ बहुत ही मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है आपका कि विद्युत परिपथ में उपयोगी अवयवों के प्रतीक बनाइए। ये आप प्रतीक है, ये प्रतीक आपके परीक्षा में आते हैं, आपने भी देखा होगा, हर साल ही पूछे जाते हैं। विद्युत सेल, विद्युत सेल का प्रतीक बनेगा ये, देखो बैटरी टाइप, आगे बैटरी तत्व अथवा सेलों का सेलों का संयोजक, इसमें दो सेल जोड़ेंगे हम, यानी कि दो बैटरी जोड़ेंगे तो आखिरी आप शुरू में धन लगा देना और आखिरी में ऋण। आगे है प्लग कुंजी या स्विच, कुंजी इस प्रकार बनाएँगे, ब्रैकेट लगा के दो ही साइड आप लाइन खींच देना। जो चौथा है हमारा प्रतीक प्लग, बंद प्लग या कुंजी, प्लग कुंजी अथवा स्विच। यह है बंद, बंद कुंजी है, यहाँ थी आपकी खुली कुंजी। तो बंद कुंजी भी, बंद कुंजी में केवल आपको एक टिपकी रख देना है, इसी प्रकार से बनाना है। आगे तार संधि, तार संधि नहीं, एक अंडर नीचे लाइन करेंगे अंडरलाइन, एक ऊपर करेंगे और दो जहाँ पर जो ऊपर किया है उसका गोल गुंडी लगा देंगे। ये बन गया आपकी तार कुंजी। आगे बिना संधि के, बिना संधि के बनाए तार क्रशिंग, तार क्रशिंग, तो ये इस प्रकार का बना देना आप।
आगे विद्युत बल्ब बल्ब बना, विद्युत बल्ब इस प्रकार से बना देना। लाइन खींची, फिर न्यू करके न्यू करे और लाइन खींच दी। आगे है प्रतिरोध, प्रतिरोधक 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 इस प्रकार से बनेगा। परिवर्तित प्रतिरोधक अथवा धारा नियंत्रण धारा नियंत्रण इस प्रकार से आप बना देना। इस ये बना देना है, चाहे इस प्रकार से बना देना, दोनों में से एक बनाना ही केवल आपको। एम्पियर, एम्पियर का ए आमीटर भी कहते हैं, तो यह बीच में गोल घेरा बना देना, बीच में ए लिख देना, एक साइड धन एक साइड ऋण। और जो आखिरी है वह है हमारा वोल्टमीटर। वोल्टमीटर भी सेम इसी प्रकार करेगा, बीच में वी लिख देना केवल, एक साइड धन एक साइड ऋण। तो ये हमारे पूरे प्रतीक हो गए। तो इनमें से ये आपका एक प्रतीक, तीन नंबर के प्रतीक पूछे जाएंगे। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आगे का क्वेश्चन है हमारा ये सवाल। तो देखिए सवाल देखिए, बारह वोल्ट विभवांतर है हमारा के दो बिंदुओं के बीच दो आवेश को ले जाने में हमें कितना कार्य करना पड़ेगा। तो जो कार्य का सूत्र है वह विभवांतर इंटू आवेश। तो जो चीज हमें प्रश्न में दी रखी है वो हमें पहले हम लिख देंगे। तो दिया है, दिया है यानी कि क्या दिया है हमें, विभवांतर, विभवांतर कितना दिया है बारह वोल्ट, बारह वोल्ट लिख दिया। आवेश, आवेश कितना है दो सी। तो हम इसमें कार्य का सूत्र फार्मूला लगा देंगे कि कार्य इक्वल होगा आपका विभवांतर इंटू आवेश। तो विभवांतर कितना है बारह और आवेश है दो, तो दो, दोनों का आपस में गुणा करे किया तो चौबीस आया। कार्य का एसआई मात्रक है जूल, तो हमने चौबीस जूल लिए। तो अतः अभिष्ट कार्य चौबीस जूल। तो कितना सिंपल सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है, आप इसे कंप्लीट कर लेना। अब जो आखिरी क्वेश्चन बचा हमारा, बस केवल आखिरी क्वेश्चन है हमारा, मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाना है। क्या बनाना है? मानव नेत्र का नामांकित चित्र। आप सफाई से बनाना चित्र को, क्योंकि आप चित्र में केवल आप सफाई ही देखी जाएगी। तो इस प्रकार से आप मानव नेत्र का चित्र बना देना। ये है पुतलिया, पुतलिया है स्वच्छ मंडल है। इसके बाद पक्षमानी पेशियां है, दृष्टिपटल, दृक तंत्रिका, जो मेन मेन वर्ड है आप वही लिखना है। और इसमें इसमें जो मेन मेन वर्ड है वही लिखिए। आप बस केवल चित्र को साफ सुथरा बनाना। तो आज हमने class 10th के जो तीन नंबर के क्वेश्चन थे वे हमने कंप्लीट किए इस video में। तो आप भी क्वेश्चनों को कंप्लीट करेगा। आगे हम किसी दूसरे नए video के साथ आपसे मिलेंगे, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताएंगे। तो जब तक आप इन प्रश्नों को कंप्लीट करिएगा।